सीता को बचपन से लेकर जवानी तक गरीबी ही झेलनी पड़ी। वो अपनी गरीबी वाली जिंदगी से बहुत परेशान हो चुकी थी। वह अपना और अपने बच्चों का पेट पालने के लिए एक बड़े से घर में साफ सफाई का काम करती थी। हे भगवान, मेरा बचपन तो गरीबी में ही बीता। अब लगता है जवानी से लेकर बुढ़ापे तक गरीबी में ही मेरा जीवन कटेगा। ना जाने कब तू मेरे ऊपर अपनी कृपा बरसाएगा प्रभु। आखिर और कितना संघर्ष करना पड़ेगा मुझे अपने जीवन में। तभी वहां सीता की मालकिन आ जाती है और सीता से कहती है, क्या हुआ सीता, लगता है तू बर्तन धोते धोते बर्तनों से बातें करना शुरू कर देती है। ऐसे अकेले में कौन बड़बड़ करता है? मैं तुझे बहुत बार देख चुकी हूँ, झाड़ू लगाती है तो बड़बड़ करती है, पोछा लगाएगी तो भी तेरा यही हाल है। अ, अरे क्या करे मालकिन, मैं अपने जीवन से बहुत परेशान हो चुकी हूँ। हर लड़की शादी से पहले एक ख्वाब देखती है कि शायद शादी के बाद उसका हमसफर ऐसा होगा जो उसे कभी कोई तकलीफ ना देगा, लेकिन मेरी किस्मत तो यहाँ भी फूटी पड़ी हुई है। कोई बात नहीं, भगवान पर भरोसा रखो। भगवान जो करता है अच्छा ही करता है। आज नहीं तो कल भगवान तुम्हारी जरूर सुनेंगे। ऐसे ही घर के सारे काम निपटाने के बाद सीता अपने घर जाने की तैयारी में थी और वह अपनी मालकिन से कहती है, मालकिन, मैंने सारा काम कर दिया है, अब मैं घर जा रही हूँ। मेरा घर जाने का समय हो गया, बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे ना। अरे सीता, एक काम कर, तू अपने लिए और अपने बच्चों के लिए खाना पैक कर ले, क्योंकि आज तुझे यहाँ काम करते करते काफी समय हो गया ना। अब घर जाकर क्या खाना बनाएगी, इसीलिए खाना ले जा। हाँ मालकिन, बच्चे भूखे होंगे, बहुत देर से मेरा इंतजार कर रहे होंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मालकिन। सीता की मालकिन उसे रात के लिए खाना दे देती है। सीता खाना लेकर घर आ जाती है और अपने बच्चे सोनू और प्रिया से कहती है, बच्चों ये देखो, मैं तुम्हारे लिए बढ़िया बढ़िया खाना लेकर आई हूँ। आज मेरी मालकिन ने मुझे खाना दिया है और कहा है कि अपने बच्चों को खिला देना। अरे वाह माँ, आज तो हम अमीरों वाला खाना खाएंगे। हाँ मेरी बच्ची, आज हम अमीरों वाला खाना खाएंगे। तभी वहां सीता का पियक्कड़ पति नरेश आ जाता है और वह सीता का लाया हुआ सारा खाना जमीन पर फेंक देता है और फिर उससे कहता है,
निकम्मे औरत, तू बस खाना लेकर आई है, मेरे लिए दारू लेकर क्यों ले आई है? तुझे पता है ना कि जब तक मैं दारू ना पी लूं तब तक मुझे नींद नहीं आती, समझी?
अगर दारू पीने का इतना ही शौक है तो दारू पीने का जुगाड़ अपने आप कर लिया करो। जब तुम्हारे अंदर कमाने का दम नहीं है ना, तो किसी के ऊपर अपना रौब झाड़ना भी बंद कर दो।
अच्छा, तो तू ऐसे नहीं मानेगी, हाँ? तू क्या चाहती है कि मैं तुझे बच्चों के सामने मारूं हाँ?
अरे, तुमने बच्चों के आगे मेरी कौन सी इज़्ज़त बना रखी है? ऐसे बोल रहे हो जैसे पहले कभी तुमने मुझ पर हाथ नहीं उठाया।
हाँ अच्छा रुक जा रुक जा, तेरी जबान कुछ ज़्यादा ही चल रही है हाँ? ऐसे ऐसे मैं अभी सीधे करता हूँ रुक।
इतना बोलकर नरेश सीता को बहुत बुरी तरह से मारता है। दोनों बच्चे अपनी माँ को मार खाता देखकर रोने लगते हैं और भागते हुए अपनी पड़ोसन सुमित्रा आंटी को बुलाकर लाते हैं। सुमित्रा नरेश को रोकती है और उससे कहती है, अरे नरेश, तुम्हें शर्म नहीं आती क्या? अपनी बीवी के ऊपर इतना अत्याचार करते हो। अरे बेचारी दिन रात इतना मेहनत करती है और उसके बावजूद तुम इतना मारते हो इसे।
ए, तुम होती कौन हो हमारे बीच में बोलने वाली है? अरे ये मेरी बीवी है बीवी। ऐसे मैं मारूं या कुछ भी करूँ तेरे को क्या मतलब रे है?
अच्छा ये तुम्हारी बीवी है कि ढोल? जब मन किया तब बजा दिया। आइंदा इस पर हाथ लगाया ना तो तुम्हारा हाथ तोड़कर तुम्हारे हाथ में दे दूँगी।
तुम्हारी इतनी हिम्मत के तुम मुझसे इस तरह से बात करो हाँ? अरे अब तो मैं इसे और मारूँगा और मारूँगा। देखता हूँ तुम क्या कर सकती हो हैं?
रहने दीजिए सुमित्रा बहन, इस आदमी के अंदर कोई शर्म नहीं बची और ना बात करने की तमीज है, ना ही मर्दों की तरह कमाने की कोई हिम्मत है इसके अंदर।
देख लिया सुमित्रा भाई इसीलिए मैं इसे मारता हूँ। देख रहे हो इसकी जबान बहुत चलती है इसलिए मुझे दारू लाकर क्यों नहीं दी आज? पूछो। अरे पूछो ना इससे। और अगर ये मुझे पीने के पैसे नहीं दे सकती या मुझे दारू लाकर नहीं दे सकती तो इसका इस घर में रहने का कोई मतलब नहीं बनता ना, है?
इतना बोलकर नरेश सीता और उसके बच्चों को घर से बाहर निकाल देता है। सीता भी गुस्से में अपने बच्चों को लेकर नरेश का घर हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देती है और खुद बच्चों को लेकर यहाँ वहाँ दर दर की ठोकरें खा रही थी। माँ, हम कहाँ जाएँगे? हमें बहुत भूख लग रही है माँ। चिंता मत करो मेरे बच्चों, मैं अभी तुम्हारे खाने का इंतज़ाम करती हूँ। तुम्हें तो पता ही है हमारे साथ कितना बुरा हो रहा है। बस भगवान से प्रार्थना करो कि जल्दी वे हमें कोई रास्ता दिखाए। सीता की इतना बोलते ही सीता को एक खेत नज़र आता है। उस खेत में बहुत सारे सुंदर सुंदर गाजरें लगी हुई थी। सीता अपने बच्चों को लेकर उस गाजर के खेत में चली जाती है। तभी सोनू को एक बड़ा ही अनोखा गाजर नज़र आता है। उस गाजर पर एक आँख बनी हुई थी। ये आँख देखकर सोनू थोड़ा सा हैरान हो जाता है और अपनी माँ से कहता है,
अरे माँ, वो देखो, ये गाजर तो बड़ी ही अनोखी है।
इसके ऊपर एक आँख बनी हुई है।
अरे हाँ बच्चों, ये गाजर तो सच में बहुत अनोखा है। सीता और सोनू आपस में बातचीत कर रहे थे कि तभी उन्हें गाजर से एक आवाज आती है।
क्या बात है, तुम हमारे खेत में खेलने क्यों आए हो? मैं देख रहा हूँ कि तुम बहुत देर से मेरी एक आंख के बारे में बात कर रहे हो।
अरे ये क्या, तुम बोल सकते हो?
हाँ, मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि मैं एक जादुई गाजर हूँ और मैं सच्चे और मेहनती लोगों की मदद करता हूँ। तो बताओ, तुम हमारे खेत में क्यों आए हो?
माफ करना, हमें मालूम नहीं था कि ये आपका खेत है। दरअसल बात ये है कि मैं और मेरे बच्चे बेसहारा हैं। हमारे पास रहने के लिए ना छत है, ना ही पेट भरने के लिए अनाज। इसीलिए हम यहाँ वहाँ भटक रहे थे और मेरे बच्चों को भूख लगी, इसीलिए मैं आपके खेत में आ गई।
कोई बात नहीं, तुम बिल्कुल सही जगह आई हो। तो तुम्हारी बातें सुनने के बाद मुझे समझ में आ गया है कि तुम्हें मेरी मदद की बहुत जरूरत है।
इतना बोलकर वह जादुई गाजर सीमा और उसके बच्चों के लिए रहने के लायक एक सुंदर सा मकान बना देता है और उस मकान में सीता की जरूरत का सारा सामान था। धीरे धीरे सीता जादुई गाजर की मदद से अपना एक छोटा मोटा कपड़ों का रोजगार शुरू कर देती है। धीरे धीरे सीता अब हंसी खुशी अपने जीवन में आगे बढ़ रही थी। ऐसे ही एक दिन सीता की बेटी अपनी माँ से कहती है, माँ, स्कूल में फीस जमा कराने का समय आ चुका है। टीचर ने पहले ही हमें फीस के लिए बोल दिया, तो आप समय से हमारी फीस जमा करवा दीजिएगा। ठीक है बेटा, मैं कल स्कूल आकर तुम्हारी फीस जमा कर दूंगी। अब तुम्हें किसी भी चीज़ की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तुम दोनों भाई बहन मन लगाकर पढ़ाई करना और मेरा नाम रोशन करना। दोनों माँ बेटी आपस में बातचीत कर रही थी कि तभी वहां पर नरेश आ जाता है और वह रोता हुआ सीता के पैरों में गिर जाता है।
सीता, सीता मुझे माफ कर दे, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। अरे तू तो लक्ष्मी थी, लक्ष्मी मेरे घर की। जब से तू गई है ना, तब से मैं और ज्यादा परेशान हो गया हूँ।
देखो, अब हमारे बीच कोई रिश्ता नहीं है, ना तुम मेरे पति हो और ना ही मेरे बच्चों के बाप, तो भगवान के लिए यहाँ से चले जाओ।
नहीं नहीं सीता, ऐसा मत बोलो। मैं अपने बच्चों से और तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मुझे मुझे एक मौका दे दो सीता, प्लीज।
देखो, तुम्हें जो करना था तुमने कर लिया। अब मैं अपने जीवन में बहुत आगे बढ़ चुकी हूँ और अब मैं दोबारा पीछे मुड़कर देखना भी नहीं चाहती। सीता नरेश को वहां से भगा देती है और गुस्से में वहां से वह भी चला जाता है।
हाँ, लगता है सीता की अकल ठिकाने पर लानी ही पड़ेगी। बहुत घमंड आ गया है इसके अंदर। इससे ये महसूस कराना बहुत ज़रूरी है कि पति परमेश्वर होता है और पति अपनी पत्नी को जैसे भी रखे पत्नी को रहना नहीं पड़ता। और आज तो तूने मुझे भगा ही दिया, लेकिन हम जब आऊँगा तब तेरे पूरे घर पर अपना कब्जा करके ही रहूँगा, क्योंकि अब ना पानी सर के ऊपर हो चुका है, इसलिए अब तो कुछ करना ही पड़ेगा। हाँ।
ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। दिन प्रतिदिन सीता तरक्की कर रही थी। उसकी कपड़ों की दुकान बहुत बढ़िया चल रही थी। दूर दूर से लोग सीता की दुकान पर कपड़े लेने आया करते थे। ऐसे ही एक रात सीता अपनी दुकान का शटर में ताला लगा रही थी। इसी बीच नरेश अपने कुछ आदमियों के साथ जबरदस्ती सीता की दुकान में घुसने की कोशिश कर रहा था। तभी सीता नरेश से कहती है, अरे भगवान, मेरी रोजी रोटी को तो छोड़ दो। आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुमने जब मुझे अपने घर से निकाला तब तुम्हें अपनी पत्नी याद नहीं आई, और आज जब मैं अकेले इतनी आगे बढ़ गई हूँ तो तुम्हें अपनी पत्नी की याद आ रही है।
ए सुन, मैं यहाँ तुझे लेने नहीं आया हूँ, बल्कि तुझे बर्बाद करने आया हूँ, समझे? तेरी दुकान में आग लगा कर ही रहूँगा।
नहीं नहीं, मैं तुम्हारे पैर पड़ती हूँ, भगवान के लिए मेरी दुकान को छोड़ दो, इसी से तो मेरा घर परिवार चलता है। नरेश सीता की एक नहीं सुन रहा था। बेचारी उसके आगे गिड़गिड़ा रही थी। इसी बीच नरेश केरोसिन लेकर सीता की दुकान पे गिरा देता है और माचिस की तीली से आग लगाने की कोशिश कर ही रहा था, लेकिन माचिस की तीली जो जलने का नाम ही नहीं ले रही थी। तभी वहां पर एक आंख वाला जादुई गाजर आ जाती है और वह जादुई गाजर नरेश को बुरी तरह से मारने लगती है। वह उसे इतना मारती है कि नरेश अब अधमरा हो जाता है।
अरे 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 मुझे अरे मुझे मत मार, अरे मत मार, अरे मुझे माफ कर दो। अरे अरे तुम जो भी हो, भगवान के लिए मुझे माफ कर दो। मैं मैं अब कभी सीता को परेशान नहीं करूँगा।
तुझे क्या लगा कि तेरी पत्नी अकेली है, उसका इस दुनिया में कोई नहीं है? अरे जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है। तो याद रखना, आगे से अब जब भी तुमने सीता को परेशान करने की कोशिश की तब तब तुम्हें भगवान से सामना करना पड़ेगा।
नहीं नहीं, मैं वादा करता हूँ, मैं इसे कभी परेशान नहीं करूँगा। मुझे छोड़ दो, अरे मुझे छोड़ दो। आ, आ, आ।
इतना बोलकर एक आंख वाला जादुई गाजर अपनी जादुई नगरी में वापस चला जाता है। तो वहीं सीता फिर से अपनी एक नई जिंदगी की शुरुआत करती है। जब जब सीता को जादुई एक आंख वाले गाजर की जरूरत होती, वह उसे सच्चे दिल से पुकारती और जादुई गाजर उसकी मदद करने के लिए उसके पास आ जाता है।
मोहन सूरजपुर गांव में रहा करता था। सूरजपुर गांव में मोहन आलू बेचने का काम किया करता था, क्योंकि मोहन का बहुत बड़ा खेत था जिसमें वह आलू की खेती किया करता था। मोहन की बहुत अच्छी कमाई हुआ करती थी। यह देखकर आसपास के लोग उसकी तरक्की से जला करते थे। सबसे ज़्यादा जलन तो मोहन के पड़ोसी विक्रम को हुआ करती थी, क्योंकि विक्रम भी आलू बेचने का ही काम करता था। लेकिन मोहन की ज़्यादा बिक्री होती थी और विक्रम बाजार में बैठे बैठे सिर्फ मक्खियां ही मारा करता था। ऐसे ही एक दिन बहुत सारे ग्राहक मोहन के ठेले के आगे खड़े थे और कोई दो किलो, कोई चार किलो, कोई एक किलो आलू मोहन से खरीद रहा था। तो वहीं विक्रम हाथ पर हाथ धरे अपने ठेले के पास खड़ा था।
क्या भगवान, कभी किसी को देता है तो छप्पड़ फाड़ कर दे देता है, किसी को ऐसा कर देता है कि वो हाथ पर हाथ धरे खड़ा ही रह जाता है। इतना भेदभाव क्यों करता है तू इस दुनिया में? अगर तुझे भी कुछ रिश्वत चाहिए तो साफ साफ बोल दे, पाँच किलो मिठाई चढ़ा देता हूँ तेरे मंदिर आकर।
इस तरह से विक्रम भगवान को भी रिश्वत दे रहा था। तभी वहां पर एक ग्राहक आता है और वह ग्राहक विक्रम से बोलता है,
अरे भाई साहब, आलू क्या भाव दिए? बीस किलो आलू हैं, लेकिन एक तरफ से मिलेंगे, छांटना नहीं है तुम्हें। अरे भैया, कैसी बातें कर रहे हो? अब आलू छांट कर ना लूँ मैं तो बिना छांटे कैसे ले पाऊंगा? क्या पता कुछ आलू अंदर से ऐसे हों कि सब्जी बनने के बाद कड़वा लगे। हाँ तो एक काम करो, इस बाजार में और भी लोग हैं जो आलू बेच रहे हैं, तुम वहाँ जाकर ले लो। मेरी दुकान पर तुम्हें ऐसे ही आलू मिलेंगे। लेना है तो लो, नहीं लेना तो भाड़ में जाओ। आप समझ में आया कि तुम्हारे पास एक भी ग्राहक क्यों नहीं है? अगर तुम्हारा ऐसे ही व्यवहार रहा ना तो तुम्हारे पास ग्राहक क्या, एक जानवर भी नहीं आएगा भैया। जिंदगी भर ऐसे ही हाथ पर हाथ रखे बैठे रहोगे। देखो, मुझे ज्ञान देने की ज़रूरत नहीं है, और मेरा बस चले ना, मैं तुम जैसे ग्राहकों को भी खरीद सकता हूँ। तो चुपचाप यहाँ से चले जाओ और मेरे सामने बकवासबाजी करने की ज़रूरत नहीं है।
विक्रम बहुत ही घमंडी और बदतमीज किस्म का आदमी था। वह सिर्फ और सिर्फ मोहन को देखकर जला करता था। वो कभी भी मेहनत करने के बारे में नहीं सोचता था। ऐसे ही रात को मोहन अपनी रेड़ी लेकर घर की ओर जा रहा था। विक्रम भी अपनी अब रेड़ी लेकर उसी रास्ते से जा रहा था। मोहन की रेड़ी पूरी तरह से खाली थी और विक्रम की रेड़ी पर आलू ही आलू रखे थे। यह देखकर मोहन बोलता है,
अरे विक्रम भाई, क्या हुआ? आज बिक्री नहीं हुई क्या आपकी?
अरे बिक्री कैसे होगी? सारे ग्राहक तो तुमने खरीद रखे हैं ना, तो कोई हमारी दुकान पर क्यों आएगा?
अरे आप कैसी बातें कर रहे हैं, ग्राहक भी कोई खरीदता है क्या?
ग्राहक तो भगवान के समान होते हैं, जहाँ उसका मन करता है, वो वहाँ चले जाते हैं।
बड़ी बड़ी बातें मत करो मेरे सामने। मुझे तो ऐसा लगता है कि तुमने कोई तिगड़मबाजी की है, तभी तो सारे ग्राहक तुम्हारे पास ही जाते हैं। आलू का भाव भी वही है, आलू भी वही है, फिर सारे ग्राहक तुम्हारे पास ही क्यों जाते हैं?
यह तो ऊपर वाला ही जानता है। मैं तो चाहता हूँ कि ग्राहक तुम्हारे पास भी आए, तुम्हारी भी बिक्री हो। अच्छा, रात काफ़ी हो चुकी है, घर वाली घर पर इंतज़ार कर रही होगी, मैं चलता हूँ, अपना ध्यान रखना।
इतना बोलकर मोहन अपनी रेड़ी लेकर घर आ जाता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक बार फिर मोहन और विक्रम दोनों बाजार में आलू बेच रहे थे। तभी एक ग्राहक मोहन की दुकान पर आता है और मोहन से बोलता है,
अरे मोहन भाई, मुझे दस किलो आलू चाहिए। दरअसल मुझे अपने गांव में छोटा सा भंडारा करवाना है। तुम्हारे आलू की गुणवत्ता बहुत अच्छी है। आलू मीठे नहीं होते बल्कि बहुत बढ़िया होते हैं, इसलिए सारे ग्राहक तुम्हारे यहीं से आलू ले जाते हैं और उसकी तारीफें करते हैं।
यह तो आपकी अच्छी बात है भाई साहब, आप लोगों को मेरे खेत के आलू पसंद आते हैं। चलिए ठीक है, मैं आपके लिए दस किलो आलू कर देता हूँ।
विक्रम यह सब देख रहा था। विक्रम के मन में मोहन की तरक्की देखकर दिन प्रतिदिन ईर्ष्या बढ़ती ही जा रही थी।
अच्छा, तो इसके खेत के आलू कुछ ज़्यादा ही बढ़िया होते हैं। इसके खेत में जाकर ही कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा ताकि इसके आलू कोई खरीदने को तैयार ही ना हो।
ऐसे ही अगले दिन विक्रम शहर जाकर सब्जियों में डालने के लिए जहरीले इंजेक्शन ले आता है और रात को चुपके से मोहन के खेत में चला जाता है और वहां जाकर मोहन के खेत में सभी आलू में जहरीले इंजेक्शन लगा देता है, जिस कारण बहुत ही कम समय में वह आलू पूरी तरह से बड़े हो जाते हैं। ऐसे ही अब मोहन वही आलू बाजार में ले जाकर बेचना शुरू कर देता है। हमेशा की तरह ग्राहक मोहन से आलू खरीदने लगते हैं। ऐसे ही एक हफ्ते बाद बहुत सारे लोग मोहन की रेड़ी के पास आते हैं और गुस्से में मोहन से बोलते हैं,
मोहन भाई, हमें नहीं पता था कि आगे जाकर तुम भी ऐसा काम करोगे। ना जाने ऐसा क्या है तुम्हारे आलू में जिसे खाने के बाद हर कोई बीमार पड़ रहा है। अरे कोई दवाई देकर अपनी सब्जियों को बड़ा करते हो क्या?
नहीं नहीं भाई साहब, आप लोगों को कोई गलतफहमी हुई है। मैं कभी भी गलत काम नहीं करता, मैं ईमानदारी से ही अपना काम करता हूँ।
तो आपके कहने का मतलब है कि हम लोग झूठ बोल रहे हैं? ठीक है, ऐसा करते हैं कि आपके ऊपर हम पुलिस कंप्लेन करवाते हैं। जब आपके खेत की छानबीन होगी तब अपने आप पता चल जाएगा कि आप कौन सी चालाकी कर रहे हो हम जैसे मासूम ग्राहक के साथ।
क्यों किसी गरीब को परेशान कर रहे हो? मैंने आज तक कभी किसी का बुरा नहीं चाहा है। मैं भले ही एक रुपया कमाऊं दिन का, लेकिन कभी किसी के साथ गलत नहीं करूंगा।
अरे गाँव वालों, अब कोई भी मोहन से आलू नहीं खरीदेगा। यह अब पहले की तरह नहीं है, बल्कि लालची हो चुका है। इस तरह से अब कोई भी मोहन का आलू खरीदने के लिए तैयार नहीं था। अब सारे ग्राहक विक्रम के पास जा चुके थे। सभी लोग विक्रम से ही आलू खरीद रहे थे। धीरे धीरे मोहन की आर्थिक हालत बद से बदतर हो गई थी। मोहन अब परेशान रहा करता था। ऐसे ही रात में मोहन अपने खेत में जाकर बैठा हुआ था और रो रहा था।
भगवान, मुझे तो ये समझ में नहीं आता कि आखिर मैंने ऐसा कौन सा पाप किया था जो मेरे साथ ये सब हो गया। मैंने तो कुछ भी नहीं किया, उसके बावजूद लोग मेरे ऊपर इतने बुरे बुरे इल्ज़ाम लगा रहे हैं।
मोहन इतना बोल ही रहा था कि तभी एक आलू मोहन से बोलता है।
मोहन, हम जानते हैं कि तुम बहुत परेशान हो, लेकिन अब तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तुम्हारे बुरे दिन गए। हमें पता है जो कुछ भी हुआ है उसमें तुम्हारा कोई हाथ नहीं है।
अरे कौन है भाई, मेरे सामने आओ।
अरे मैं तुम्हारे सामने ही हूँ, अब अपनी जादुई शक्तियों से कोई जादुई करतब दिखाऊं तब मानोगे क्या?
इतना बोलकर आलू मोहन के सामने यहाँ वहाँ उड़ने लगते हैं। यह देखकर मोहन घबरा जाता है। तभी वह आलू मोहन से बोलता है।
अरे मोहन, हम तुम्हारे ही खेत के जादुई आलू हैं। तुम्हारी अच्छाई के कारण ही एक परी ने हमें जादुई शक्तियाँ दी हैं ताकि हम तुम्हारी मदद करें। हम जानते हैं कि तुम अभी बहुत परेशान हो, तुम्हारी हालत बहुत बुरी हो चुकी है, जिस वजह से तुम्हें दाने दाने के लिए मोहताज होना पड़ रहा है। लोगों ने तुम्हें झूठे इल्ज़ाम में फंसा दिया है, लेकिन अब तुम चिंता मत करो, तुम्हें किसी के भी आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है।
क्या सच में तुम मेरी मदद करोगे? मैं बहुत परेशान हूँ।
हाँ, हम तुम्हारी मदद करेंगे।
तुम मुझे बहुत सारा खाना दे दो। कुछ दिनों से मेरे बच्चे, मेरी पत्नी भूखे हैं, क्योंकि अब मैं कहीं से भी पैसे कमा कर नहीं ला पा रहा हूँ, जिस वजह से मेरा परिवार भूखा है।
तुम बिल्कुल चिंता मत करो, चलो अब हम तुम्हें आसमान में उड़ाते हुए तुम्हारे घर लेकर जाते हैं।
इतना बोलकर आलू मोहन को उड़ाते हुए उसके घर तक लेकर आते हैं। घर जाने के बाद आलू अपनी जादुई शक्ति से बहुत सारा खाना प्रकट कर देते हैं। मोहन और उसका परिवार पेट भरकर खाना खाता है। ऐसे ही अगली सुबह मोहन की पत्नी रीमा खाना बनाने के लिए रसोई घर में जाती है। वह देखती है कि गैस सिलेंडर खत्म हो जाता है। वह परेशान होकर बैठ जाती है। तभी जादुई आलू रीमा से बोलते हैं।
अरे रीमा, तुम परेशान क्यों हो? अगर गैस सिलेंडर खत्म हो चुका है तो तुम हमें बता सकती हो। हम यहाँ तुम लोगों की मदद करने के लिए ही आए हैं। अब हम हमेशा तुम्हारे साथ ही रहेंगे।
क्या तुम जादुई आलू हो और तुम हमारी मदद कर सकते हो?
हाँ हाँ, मैं जादुई आलू हूँ। रुको, मैं तुम्हें अभी अपना जादू दिखाता हूँ।
इतना बोलकर जादुई आलू रीमा के सामने गैस सिलेंडर प्रकट कर देते हैं। यह देखकर रीमा बहुत खुश होती है और रीमा इस गैस सिलेंडर पर अपने परिवार के लिए खाना बनाना शुरू कर देती है। थोड़ी ही देर बाद रीमा के बच्चे उदास होकर स्कूल से घर आ जाते हैं।
माँ स्कूल में फीस जमा नहीं हुई है, जिस वजह से आज हमें पूरा दिन क्लास में खड़ा रखा था। उन्होंने साफ साफ कह दिया है, अगर फीस जमा नहीं होगी तो वह हमें एग्जाम में बैठने नहीं देंगे।
बच्चों, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं हूं ना, कुछ ना कुछ जरूर करूंगी। रीमा जादुई आलू के पास जाती है और उसे इस समस्या के बारे में बताती है। जादुई आलू रीमा को कुछ पैसे दे देते हैं। रीमा उन पैसों से अपने बच्चों के स्कूल में जाकर फीस जमा कर देती है। ऐसे ही कुछ दिन बाद बहुत जोर से बारिश आने लगती है, जिस वजह से मोहन का घर टपकने लगता है। पूरे घर में धीरे धीरे पानी भर जाता है। यह देखकर रीमा और मोहन दोनों परेशान हो जाते हैं। तभी जादुई आलू उनसे कहता है,
अरे तुम लोग कितने भोले और नादान हो। तुम्हारे सामने जादुई आलू है, उसके बावजूद तुम लोग परेशान हो। रुको, मैं अभी तुम्हारी परेशानी का समाधान निकालता हूँ।
इतना बोलकर जादुई आलू मोहन और रीमा के लिए बहुत ही सुंदर सा और मजबूत घर बना देते हैं। उस घर में उनके ज़रूरत का सभी सामान था और उनके पास अब पैसों की भी कोई कमी नहीं थी। इस तरह से जादुई आलू के साथ मोहन और रीमा अपने परिवार में हंसी खुशी आगे बढ़ते हैं।